दोस्तों, हमारे देश में जो फ़ोन का पेनिट्रेशन है वो बजट रेंज में होता है, 5000, 7000, 10,000 और मैक्सिमम 15,000 तक जाता है। तो लोग इसी बजट में फ़ोन को लेना पसंद करते हैं और सबसे ज़्यादा पेनिट्रेशन भी देखा जाए तो हमारे देश में इसी बजट में है। उसके ऊपर कुछ हैं जो अपने मिड रेंज फ्लैगशिप लेते हैं, जैसे सैमसंग का एक सीरीज़ हो गया, ओप्पो और वीवो के कई सीरीज़ हैं जो कि 20 से 25 हज़ार के ऊपर जाता है। और फिर उसके ऊपर आते हैं हायर एंड, जिसमें एप्पल आईफोन आ गया, सैमसंग का गैलेक्सी S series आ गया। और आज हम जिस फ़ोन के बारे में बात करने जा रहे हैं वो है एक सुपर बजट सेगमेंट वाला फ़ोन MOTOROLLA की तरफ से, जो हाल ही में लॉन्च हुआ है और जिसकी कीमत भी काफ़ी कम है और अपनी कीमत को ध्यान में रखते हुए उसमें जो फीचर्स दिए हुए हैं भी काफ़ी काफ़ी अच्छे हैं। वो है MOTOROLLA का MOTO E7 Power। अब ये जो फ़ोन है ये हाईली बजट सेगमेंट वाला फ़ोन है। सो इसके जो फीचर्स भी हैं, वैसे तो इसके फीचर्स इसके बजट को ध्यान में रखते हुए काफ़ी ज़्यादा है। तो इसमें इन्होंने जो लॉन्च किए हैं वो है दो तरह के वेरिएंट। एक वेरिएंट जो है वो है 2 GB RAM और 32 GB ROM के साथ, जिसकी कीमत है 7,499 रुपये। एक दूसरा जो वेरिएंट है वो है 4 GB RAM और 64 GB ROM के साथ, जिसकी कीमत है 8,299 रुपये। फ्लिपकार्ट पे ये अवेलेबल है, इसकी BUYING LINK मैं डाल दूंगा अपने कमेंट में। और इसको आप 1 TB तक एक्सपेंड कर सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि इसके अंदर माइक्रो SD card का भी ऑप्शन मिलता है। अभी इसमें जो प्रोसेसर का यूज़ किया हुआ है वो एक एवरेज प्रोसेसर है, जिससे आप एवरेज सारे टास्क कर सकते हैं। वो प्रोसेसर है मीडियाटेक का हीलियो G25। अब ये जो प्रोसेसर है ये बहुत ज़्यादा हाई एंड प्रोसेसर तो नहीं है, लेकिन जो आपके रोज़मर्रा के काम हैं उसको ये बड़े आराम से कर लेगा, जैसे कि व्हाट्सएप चलाना या फिर गेम्स, हल्के फुल्के गेम्स खेलना, रोज़ का वेब ब्राउजिंग करना, ये सारी चीज़ें ये आराम से कर लेगा। 5000 mAh की बैटरी दी हुई है। आजकल के फ़ोन्स में ट्रेंड चल गया है कि जो बैटरी होती है बेसिकली वो 4000 mAh के ऊपर ही होती है, तो इसमें 5000 mAh की बैटरी दी हुई है। TYPEC port है, यानी आपको इसके अंदर अब TYPEC मिलने वाला है। इस बजट में TYPEC अब मिलने चालू हो गए हैं, जो कि एक नॉर्मल बात है। आगे आने वाले टाइम में सभी फ़ोन्स में आपको TYPEC ही मिलने वाला है। डिस्प्ले की अगर बात करें तो इसके अंदर IPS LCD panel लगा हुआ है, 6.5 यानी कि 6.5 इंच का MAXVISION display लगा हुआ है और ये HD+ resolution के साथ आता है, यानी कि 720 x 1600 Pixels, 269 ppi इसकी डेंसिटी है और 20:9 के एस्पेक्ट रेशियो के साथ ये आता है। अगर स्क्रीन टू बॉडी रेशियो की बात करें तो वो है 85%।
अब आते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट पे जो है कैमरा। अब जैसा कि मैंने आपको बताया एक बजट फ़ोन है, तो कैमरा एक्चुअली अपने बजट को ध्यान में रखते हुए अबव एवरेज है। जो इसका कैमरा है वो है 13 मेगापिक्सल का और जो उसका एपर्चर साइज़ है वो है f2.0। और जो इसकी खासियत है, जो इसमें एक खास बात है, वो है फेस डिटेक्शन ऑटोफोकस यानी कि PDAF। 2 megapixel का कैमरा है एक, और दूसरा वो है f2.4 1.75 micrometer का मैक्रो सिंगल LED flash है। और जो कैमरा के फीचर्स है उसमें वही नॉर्मल जो होते हैं आजकल के सारे फ़ोन्स में, पोर्ट्रेट मोड है, फोटो है, पैनोरमा मोड है, फेस ब्यूटी, HDR है, मैक्रो विजन है, manual mode, Google lens integrated है, अंदर ही है इसके। फुल HD पे वीडियो बना सकता है 30 फ्रेम्स पर सेकंड पे, HD video बना सकता है 30 फ्रेम्स पर सेकंड पे। फ्रंट कैमरा जो है इसका वो 5 मेगापिक्सल का है, जिसका एपर्चर साइज़ है f2.2। रियर कैमरा यानी कि जो पीछे वाला कैमरा उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग मैंने आपको बता ही दी है। फ्रंट जो कैमरा है वो भी फुल HD at 30 frames पर सेकंड पे वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है। अब आते हैं इसके दूसरे फीचर्स पे। अभी जैसा कि मैंने बताया कि एक बजट सेगमेंटेड फ़ोन है, यानी कि उन लोगों को ध्यान में रखा गया है जो बजट कंस्ट्रेंट में ही रहते हैं और हार्डली 10,000 रुपये खर्च करना चाहते हैं अपने फ़ोन के पीछे। और उसमें भी इन्होंने हेडफोन जैक दिया हुआ है, एक सिंगल स्पीकर है जो कि एवरेज है, बहुत अच्छा तो नहीं है, लेकिन अपने बजट को ध्यान में रखते हुए इन्होंने अच्छा खासा स्पीकर दिया है। ब्लूटूथ 5.0 टेक्नोलॉजी यूज़ करता है, काफ़ी अच्छी बात है जो इस बजट में लोग ब्लूटूथ 5.0 भी दे रहे हैं। सिंगल सिम है, एक नैनो सिम प्लस दूसरा nano micro SD। Hybrid dual SIM बात करें तो इसके अंदर आप एक सिम कार्ड और एक माइक्रो SD card लगा सकते हैं या फिर दो सिम कार्ड लगा सकते हैं, यानी कि हाइब्रिड सॉल्यूशन है। तो वैसे तो जो इसका बेस वेरिएंट है वो 32 GB का है, जो कि बहुत कम होता है। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि अगर आप ये फ़ोन के लिए जाते हैं तो एटलीस्ट 8,299 जो 4x64 है उसे आप कंसीडर करें और उसमें आपको मेमोरी मिल जाएगी। और वैसे भी 1 टेराबाइट यानी कि 1000 GB तक आप इसको एक्सपेंड कर ही सकते हैं। इसका जो डिस्प्ले है वो वैसे तो HD+ है और वो IP52 water repellent design है, यानी उस पर आप पानी में वो इमर्स तो नहीं कर सकते, डूबा तो नहीं सकते, वाटर रेजिस्टेंस नहीं, नहीं वाटर प्रूफ है। हाँ, लेकिन आप वो वाटर रिपेल करता है, अगर आप उस पर पानी के छींटे पड़े, हल्की फुल्की बारिश में निकल जाए तो पानी को हल्का सा बर्दाश्त कर लेगा। पर इसका मतलब ये नहीं है कि हम इसको पानी में डुबो दें या फिर कहीं लेके जाएँ तो ये बर्दाश्त कर जाएगा, नहीं, ऐसा नहीं है। जो इसका MOTOROLLA बैट विंग है, जो पीछे की तरफ MOTOROLLA का लोगो है, जिसे MOTODIMPLE भी कहते हैं, वही इसका फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है। यानी वही आपको दोनों फंक्शनैलिटी देगा, एक तो आपको शो के लिए मिल जाएगा बैट विंग और वही आपका फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है।
जब आप इसे ख़रीदेंगे तो आपको बॉक्स में हेडसेट मिल जाएगा, एक कवर मिल जाएगा, USB TYPEC cable मिल जाएगा, Charger मिल जाएगा और SIM Tool जैसा कि मिलता है वो मिल ही जाएगा। MOTOROLLA के खुद के बेसिक फंक्शन होते हैं, जैसे कि चॉप चॉप, वो करने के बाद लाइट जल जाती है, यानी कि फ्लैश लाइट जलती है या बंद हो जाती है, वो आपको बता दूंगा मैं। 3 फिंगर्स का स्क्रीनशॉट फंक्शनैलिटी भी, यानी आप 3 फिंगर्स को स्क्रीन पर स्वाइप स्वाइप करेंगे तो स्क्रीनशॉट आ जाएगी। और जो इसका कैमरा है twist to flip the camera, यानी आप इसे ट्विस्ट करेंगे दो बार तो फ्रंट कैमरा चला पे आ जाएगा, फिर इसे ट्विस्ट करेंगे तो बैक कैमरा पे चला जाएगा। ये MOTOROLLA के अपने खुद के फीचर्स हैं जो ये आज से नहीं बहुत पहले से ला रहा है। तो अब क्वेश्चन ये है कि आपको ये फ़ोन लेना चाहिए। देखिए, अगर आपका बजट है 10,000 के अंदर और आपको गेमिंग का इतना शौक़ नहीं है, बेसिकली आप एक फ़ोन ही यूज़ करना चाहते हैं, यानी कि बेसिक टास्क के लिए चाहिए आपको, व्हाट्सएप के लिए चाहिए, थोड़ा हल्की फुल्की वेब ब्राउजिंग के लिए चाहिए, बहुत ही नॉमिनल से गेम्स के लिए चाहिए, तब आप इस फ़ोन के लिए जा सकते हैं। पर एक्सपेक्टेशन अगर आप इससे कर रहे हैं कि बहुत सारे हाई एंड गेम्स खेल पाएंगे तो नहीं है। अच्छा, मल्टीमीडिया कंज्यूमर्स के लिए भी जैसा मैंने आपको बताया इसके अंदर HD+ display है, तो इस डिस्प्ले बुरा नहीं है, लेकिन वो जो बात होती है डिस्प्लेज में जो थोड़े से बजट को बढ़ा के लिया जा सकता है, वो बात तो इसमें नहीं है। तो बजट को ध्यान में रखते हुए तो फ़ोन बहुत अच्छा है, एज ए सेकेंडरी डिवाइस आप यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपको कोई ख़ास यूज़ नहीं है फ़ोन का, यानी जो बेसिक यूज़ है जैसा कि मैंने आपको बताया, उसके लिए आप ये फ़ोन यूज़ कर सकते हैं। तो सजेस्ट करूँगा लेने के लिए, पर वो भी आप 64 GB वाला वेरिएंट अगर लेना चाहें, मैं सजेस्ट करूँगा वही लेने के लिए, क्योंकि 32 GB तो कुछ भी नहीं होता है। अब बात करते हैं इससे मिलते जुलते यानी सिमिलर प्रोडक्ट्स के बारे में। तो फ्लिपकार्ट पे जैसे ही अवेलेबल है वैसे ही फ्लिपकार्ट पे जो कुछ फ़ोन्स अवेलेबल हैं इसी बजट से थोड़ा बहुत ऊपर नीचे 1000-1500 ऊपर नीचे वो हैं। इन्फिनिक्स हॉट 10 वो आपको 9499 मिल जाएगा, उसमें फंक्शनैलिटी थोड़ी ज़्यादा है, इससे ऑब्वियसली ज़्यादा होगी। MOTOROLLA G9 Power वो आपको पड़ेगा कुछ 12,000 रुपये में। Realme Narzo 20A glory silver, और कलर बहुत सारे हैं उसमें, तो 64 GB वो आपको 9,500 में पड़ जाएगा। MOTOROLA E7 Plus वो आपको 10,000 यानी कि 9,999 में पड़ जाएगा। और Redmi 9i वो 64 GB variant आपको 8,000 में पड़ जाएगा। तो आप ये वेरिएंट भी कंसीडर कर सकते हैं जो मैंने आपको बताया, प्लस आप MOTO E7 Power की तरफ भी जा सकते हैं। एक अच्छा ब्रांड है और वर्ल्ड में पहला मोबाइल फ़ोन लाने वाला ब्रांड भी MOTOROLLA ही था। तो अगर कंसीडर करना है तो मैं कहूँगा 64 GB वाला वेरिएंट कंसीडर करें, दूसरा 32 GB में तो कुछ नहीं होता। अपडेट्स तो पहले MOTOROLLA दिया करता था, लेकिन अभी पता नहीं देगा कि नहीं देगा। और इसका जो यूज़र इंटरफेस है वो काफ़ी स्मूथ रहता है, बहुत ज़्यादा स्मूथ रहता है, मतलब नियर टू स्टॉक एंड्रॉयड है, या यूँ कहें कि स्टॉक एंड्रॉयड ही होता है, ब्लोटवेयर्स होते नहीं इसके अंदर। तो अगर आपको स्टॉक एंड्रॉयड पसंद है तो भी आप इसके लिए जा सकते हैं। और इसके ऊपर कोई स्किन नहीं होती। वो जो MOTOROLLA के नॉर्मल अपने खुद के स्पेशल फीचर्स होते हैं उसके अलावा इसमें कोई भी ब्लोटवेयर नहीं होता है। तो एक कंसिडरेबल फ़ोन है अगर आपका बजट कम है और आप ज़्यादा यूज़ नहीं करते फ़ोन को, हार्ड कोर गेमिंग नहीं करते। अदरवाइज़ मार्केट में और भी सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं इस रेंज में भी, और इसमें कुछ पैसे और जोड़ दें तो भी हैं। तो MOTO E7 Power के ऊपर आज मेरा वीडियो मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। और मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। जैसा कि मैंने कहा, मुझे आप लोग के सपोर्ट की ज़रूरत है। मैंने जस्ट अभी स्टार्ट किया है, तो आप लोग का सपोर्ट ही मुझे आगे तक लेके जाएगा। ये मेरा शौक़ है जिसे मैंने पूरा करने की शुरुआत की है। धीरे धीरे मैं प्रोग्रेस करूँगा, इसका मैं आपसे वादा करता हूँ। और मेरे इस वीडियो को एंड तक देखें, इन्फॉर्मेटिव ही होती है और काफ़ी सिंपल बनाता हूँ मैं, इसलिए हिंदी में बनाता हूँ ताकि सभी को समझ में आए। हम सब लोग हमारे देश की भाषा से प्यार करते हैं और यही रीज़न है बेसिकली हिंदी में कोई भी वीडियो बनाने का। तो इसी के साथ बाय, टाटा और जय हिंद। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। बाय।